दोस्तों, हैकर्स की फाउंडिंग के बारे में तो आपने सुना होगा, लेकिन क्या आपने एक देश को अपने हैकर्स की मदद से दूसरे देशों की करेंसी चोरी करने की बात सुनी है? आपको भी हमारी तरह यह बात हजम नहीं हुई ना? लेकिन दोस्तों, ये बात बिल्कुल सच है। यूएन काउंसिल रिपोर्ट के हिसाब से 2017 से लेकर 2020 तक north korea के हैकर्स ने 1.3 बिलियन क्रिप्टो करेंसी और फॉरेन करेंसी की चोरी की है। लेकिन यह north korea के लिए कोई नई बात नहीं है। इससे पहले भी north korea कई ऐसे मामलों में फंस चुका है। इनमें से एक बार भारत भी इसका शिकार हुआ था। 2018 में INDIA के कॉस्मोस बैंक से 13.5 बिलियन डॉलर की चोरी में north korea के हैकर्स का हाथ माना जाता है। लेकिन north korea ये अकेला नहीं कर सकता, इसके पीछे china के हैकर्स का भी हाथ शामिल है। ये तो हम सभी जानते हैं कि china मिलिट्री इक्विपमेंट से लेकर ट्रेड और जमीनी जरूरतें north korea को सप्लाई करता है। यहां तक कि china के 90% प्रोडक्ट की बिक्री north korea में होती है। वहीं भारत के साथ north korea के रिश्ते कुछ खास अच्छे नहीं हैं, लेकिन भारत ने हमेशा ही सभी देशों से अच्छे रिश्ते बिल्ड करने की कोशिश की है। पर north korea भारत के सबसे बड़े राइवल china को अपने घर में जगह देकर बैठा है। इससे तो एक बात साफ होती है कि अगर भारत और north korea के बीच लड़ाई का माहौल बना तो इस लड़ाई को सुलगाने का काम china जरूर करेगा। लेकिन ऐसा होगा क्यों? आखिर north korea और भारत की लड़ाई होने की क्या-क्या वजहें हैं? चलिए दोस्तों, आपको north korea के छोटे से देश के शासक kim jong un की भारत से अनबन और लड़ाई के कितने चांसेस हैं इसके बारे में बताते हैं। दोस्तों, भारत हमेशा से मददगार रहा है और इसी तरह भारत ने north korea की भी मदद की है। north korea को भारत ने कई दफा फाइनेंशियली मदद की है। इसमें कई बार जब north korea में भुखमरी का माहौल हुआ तो INDIA ने north korea को फूड सप्लाई किया। वहीं भारत ने सुनामी आने पर एक बार north korea की तरफ से 22 लाख की मदद की गई। वहीं पेंडेमिक के दौर में INDIA ने यूएन की रिक्वेस्ट पर north korea को आर्थिक मदद भी दी थी। लेकिन आपने अक्सर देखा होगा कि north korea जितना छोटा है उतना बड़ा मुंह north korea के शासक kim jong un का खुलता है। kim jong un आए दिन सभी देशों को मिसाइल अटैक की धमकी देता रहता है, जिसमें भारत के कॉस्मोस बैंक की चोरी के बाद north korea ने यह साबित कर दिया कि वो किसी का सगा नहीं। वहीं भारत ने भी north korea के खिलाफ 2017 में वैंकूवर टॉक में उसके रवैये पर सवाल उठाया था। जब दोनों देश जो एशियाई कंट्रीज हैं एक दूसरे से सहमत नहीं होंगे तो इससे लड़ाई यानी युद्ध का माहौल बन सकता है। और अगर भारत और north korea के बीच युद्ध हुआ तो स्थिति क्या हो सकती है, इंटरनेशनल लेवल पर इसका कितना प्रभाव पड़ेगा और कौन-कौन इसमें इन्वॉल्व हो सकता है, चलिए ये भी आपको बताते हैं।
दोस्तों, अगर north korea और INDIA के बीच युद्ध हुआ तो आज दोनों ही देश इतने सशक्त हैं कि ये कोल्ड वॉर से तो कहीं अधिक प्रभावकारी होगा और इससे पूरी दुनिया दो भागों में बढ़ जाएगी, जैसे टीम ए और team B. Team A for India और team B for North Korea. अब दोस्तों, टीम बनी है तो प्लेयर्स भी शामिल होंगे। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं टीम ए यानी कि INDIA के प्लेयर्स की। टीम INDIA के एलाइज के तौर पर अमेरिका सबसे पहले शामिल होगा, क्योंकि ये तो हम सभी जानते हैं कि भारत और अमेरिका में अच्छे संबंध हैं। भारत और अमेरिका दोनों ही एक दूसरे से व्यापार करते हैं, जो कि करीबन 11.16 लाख करोड़ है। वहीं अमेरिका में इतने इंडियन स्टूडेंट स्टडी कर रहे हैं, जिससे अमेरिका को 2020 में साठ हजार करोड़ का प्रॉफिट होता है। वहीं अमेरिका north korea की मदद इसलिए नहीं करेगा क्योंकि हम सभी जानते हैं कि kim jong un आए दिन अमेरिका को धमकी देता हुआ नजर आता है। ऐसे में अमेरिका भारत से संबंध खराब करके ऐसे देश के पास क्यों जाएगा जिससे उसके पहले से ही नहीं बनती है। INDIA का दूसरा प्लेयर होगा फ्रांस। दोस्तों, इंडियन एलाइज में INDIA का बेस्ट फ्रेंड फ्रांस शामिल ना हो, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। यूएन में परमानेंट सिक्योरिटी काउंसिल का मेंबर बनाना हो या जी एट में भारत को शामिल करना हो, फ्रांस ने हमेशा INDIA का साथ दिया है। वहीं फ्रांस में भारत के कई बिजनेस चल रहे हैं, जिससे फ्रांस को 8.7 हजार करोड़ का फायदा हो रहा है। वहीं भारत में फ्रांस ने 2.2 हजार करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया है। वहीं बात करें फ्रांस north korea का साथ क्यों नहीं देगा, तो आपको बता दें कि north korea ने आज तक जितने भी न्यूक्लियर टेस्ट किए हैं, फ्रांस ने सभी का विरोध किया है। वहीं जहां अमेरिका होगा वहां फ्रांस भी होगा, क्योंकि फ्रांस और अमेरिका का याराना कुछ कम नहीं है। INDIA का तीसरा प्लेयर होगा जापान। लेकिन दोस्तों, जापान इंडियन एलाइज में क्यों शामिल होगा, तो चलिए आपको बताते हैं north korea की वो हरकत जिससे जापान भड़क उठा। दरअसल north korea ने एक मिसाइल टियोपोडांग वन के समुद्र में टेस्ट के दौरान north korea अपनी मिसाइल को जापान के ऊपर से लेकर गया था। यह बात जापान को बिल्कुल भी हजम नहीं हुई। अगर गलती से भी वो मिसाइल जापान के ऊपर गिर जाती तो पूरा जापान तबाह हो जाता, और इसके लिए north korea ने जापान से कोई परमिशन भी नहीं ली थी। इसके अलावा 1977 से लेकर 1983 तक north korea कई जापानीज को अगवा करता रहा है। इससे जापान और north korea के रिश्ते खराब हो गए हैं। वहीं जापान के भारत के साथ रिश्ते अच्छे टर्म्स एंड कंडीशन पर हैं। कई जापानीज कंपनियां INDIA में मुनाफा कमा रही है और इंडियन उन्हीं की कंपनीज के शेयरों में पैसे लगाकर पैसे कमा रहे हैं। वहीं इंटरनेशनल मंच पर भी दोनों ने एक दूसरे को काफी साथ दिया है। INDIA का चौथा प्लेयर होगा इजराइल। दोस्तों, INDIA और इजराइल के रिश्ते काफी घनिष्ठ हैं, क्योंकि जब इजराइल में यहूदियों का कत्ल किया जा रहा था तो INDIA उनका सहारा बनकर सामने आया था। वहीं भारत को सबसे ज्यादा हथियारों की सप्लाई इजराइल ही करता है। सिर्फ हथियार ही नहीं बल्कि पुलवामा अटैक में इजराइल ने भारत की तरफ सबसे पहले मदद का हाथ बढ़ाया।
जिसमें INDIA भी पीछे नहीं रहा। INDIA ने भी पेंडेमिक के समय इजराइल को पूरे पांच टन हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विनिन और क्लोरोक्विनिन दवाइयां भेजी थी। वहीं इजराइल NORTH KOREA की मदद इसलिए नहीं करेगा क्योंकि 1981 में जब इजराइल की लड़ाई ईरान से हो रही थी तो ईरान को हथियारों की सप्लाई NORTH KOREA ने ही की थी। इसका गुस्सा इजराइल को आज तक है। तो वहीं दोस्तों अब जानते हैं टीम बी में कौन-कौन से देश NORTH KOREA के साथ शामिल होंगे। दोस्तों सबसे पहले तो NORTH KOREA का जिगरी दोस्त china, जो कि उसके साथ उल्टे काम में उसका साथ हमेशा देगा। NORTH KOREA ने korea विभाजन के टाइम से ही चीन को फॉलो किया है। NORTH KOREA सिर्फ china के दम पर ही इतना फूलता है। वहीं आप तो जानते ही हैं कि china भारत पर अपनी टेढ़ी नजरें रखता है और भारत के हिस्सों को घेरना चाहता है। NORTH KOREA का दूसरा प्लेयर है पाकिस्तान। पाकिस्तान का सबसे बड़ा अलाइज है china और पाकिस्तान china के कर्ज में डूबा हुआ है, इसलिए china पाकिस्तान को शामिल करेगा। वहीं NORTH KOREA को पाकिस्तान ने ही न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी दी है और अगर भारत की जंग हो और पाकिस्तान उसमें राइवल पार्टी में हाथ ना मिलाए, ऐसा हो ही नहीं सकता। पाकिस्तान को भी इसमें फायदा ही होगा क्योंकि दशकों से पाकिस्तान की नजर कश्मीर पर है। NORTH KOREA का तीसरा प्लेयर है ईरान। दोस्तों दिसंबर 2009 में थाईलैंड में NORTH KOREA से ईरान वाली शिप में मिसाइल और रॉकेट लॉन्चर थे, जिससे पूरी दुनिया के सामने आ गया कि NORTH KOREA और ईरान में हथियारों की सप्लाई हो रही है। वहीं 2012 में दोनों देशों ने साइंटिफिक समझौता भी किया था, जिसमें ऐसे कयास लगाए गए कि दोनों देश न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी शेयर करेंगे। तो ये तो साफ हो गया है कि जहां हथियारों और न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी का आदान प्रदान हो रहा है, ईरान जंग में NORTH KOREA का ही साथ देगा। NORTH KOREA का चौथा प्लेयर होगा सीरिया। दोस्तों सीरिया और NORTH KOREA की दोस्ती तब हुई जब NORTH KOREA ने सीरिया को इजरायल से युद्ध के टाइम हथियारों की सप्लाई की और साथ ही केमिकल वेपन बनाने में NORTH KOREA सीरिया की मदद कर रहा है। साथ ही इन दोनों देशों ने एक दूसरे के यहां अपनी एम्बेसीज खोलकर खुलेआम रिश्तों का ऐलान कर दिया है। तो दोस्तों अगर ये जंग होती है तो भारत और NORTH KOREA में से कौन जीतेगा, इसका हिसाब होगा मिलिट्री स्ट्रेंथ पर। INDIA में मिलिट्री स्ट्रेंथ 35 लाख है, वहीं NORTH KOREA में 18 लाख। INDIA का डिफेंस बजट साढ़े चार लाख करोड़ का है, वहीं NORTH KOREA का बजट 1.2 लाख करोड़ का है। तो यहां तो भारत ने NORTH KOREA को मात दे दी, लेकिन एक मिनट हथियारों की गिनती भी जरूर कर लें। दोस्तों NORTH KOREA के पास 80 सबमरीन है और 5000 रॉकेट लॉन्चर। वहीं NORTH KOREA के पास दुनिया के सबसे खतरनाक road missile intercontinental ballistic missile है, जिससे वो बहुत बड़े लेवल पर तबाही मचा सकता है। वहीं भारत तीन तरफ से पानी से घिरा है, जिससे NORTH KOREA अपने रॉकेट लॉन्चर और सबमरीन के जरिए हमला कर सकता है। लेकिन भारत भी पीछे नहीं है। भारत के पास दो एयरक्राफ्ट कैरियर, पंद्रह फ्रीगेट, बीस कॉर्वेट और ग्यारह डिस्ट्रॉयर हैं, जो NORTH KOREA के पास ना के बराबर है। साथ ही हमारी इंडियन नेवी बहुत पावरफुल है।
तो अगर जंग हुई तो भारत के चांसेस काफी ज्यादा हैं जीतने के। लेकिन दोस्तों, आप तो जानते ही हैं कि अगर ये जंग होगी तो पूरा वर्ल्ड इसमें शामिल हो जाएगा और ये वर्ल्ड वॉर तीन में तब्दील हो जाएगा। इससे इतनी तबाही होगी कि हम लोगों के पास कुछ भी नहीं बचेगा। और भारत का स्वभाव दोस्ताना है, ना कि झगड़ालू। भारत हर परिस्थिति के लिए तैयार है, लेकिन कभी भी ऐसा मौका हुआ तो भारत जरूर बातचीत से ही मामले को सुलझाएगा और यही भारत की पहचान है। तो दोस्तों, इस पर आपका क्या कहना है हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। मैं मिलता हूं आपसे ऐसे ही किसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए हमारे चैनल पर बने रहें। धन्यवाद।